नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग इतिहास भाग दो में जो इसकी परीक्षा जो है मई में होने जा रही है, 19 मई को निर्धारित की गई है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। देखिए क्वेश्चन नंबर एक है इसमें, मोहम्मद तुगलक के अंतर्गत दीवान कोही का विभाग किस तरह के कार्य की देखरेख करता था? दीवान कोही, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कृषि विभाग था दीवान कोही। क्वेश्चन नंबर दो, दिल्ली के किस सुल्तान ने यह नियम बनाया कि किसी एक वर्ष में भूराजस्व में एक बटा दस या एक बटा ग्यारह से अधिक वृद्धि नहीं की जाएगी? यह किसने नियम बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गयासुद्दीन तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है? डाक व्यवस्था का तो विस्तृत विवरण डाक व्यवस्था का दिया है इब्न बतूता ने। क्वेश्चन नंबर चार, सुमेलित करने के लिए दिया गया है इसमें फुतू उस सलातीन, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक जो हैं यानी ए का दो नंबर है ईसामी। फुतुहात फिरोज शाही, तो बी का वन है स्वयं फिरोज शाह तुगलक लिखा था। तारीख फिरोज शाही तो ये लिखे थे बर्नी, और खजाइन उल फुतू तो ये लिखा थे अमीर खुसरो। यानी ए का दो और बी का वन, यानी इसमें आंसर आपका होगा ए, ये सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर पाँच, ये भी सुमेलित करने के लिए दिया गया है। काजी उल कुजात, यह जो है वन का फोर यानी न्याय प्रशासन से संबंधित है। मुहतसिब, मुहतसिब जो है जनता का सदाचार निरीक्षक था, यानी बी का तीन नंबर, यानी ए का फोर बी का थ्री, इसका आंसर हो जाएगा सी। इसके बाद दीवान कुल, राजस्व एवं वित्त विभाग, मीर बख्शी सैन्य विभाग, तो सी सही होगा इसमें पांच नंबर में। क्वेश्चन नंबर छः, उस भूमि को किस नाम से जाना जाता था जिससे सुल्तान प्रत्यक्ष रूप से लगान प्राप्त करता था? उस भूमि को कहा जाता था खालसा। क्वेश्चन नंबर सात, इजारादारी व्यवस्था का प्रचलन सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? इसकी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ हुआ था?
देखिए इसमें दिया है खालसा भूमि में, जागीर भूमि में या खालसा जागीर दोनों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, जागीर भूमि में। क्वेश्चन नंबर आठ, विजयनगर के निम्नलिखित राजाओं में से आंध्र भोज की उपाधि किसने धारण की थी? तो आंध्र भोज किसको कहा जाता था? इसका आंसर होगा बी, कृष्णदेव राय को। क्वेश्चन नंबर नौ, दिल्ली में खैरुल मनालिज, खैरुल मनाजिल नामक मदरसे का निर्माण किया था, किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा माहम अंगह ने। क्वेश्चन नंबर दस, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का क्या नाम था? तो अकबर के शासनकाल में चांदी के सिक्के का क्या नाम था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, जलाली। आंसर होगा जलाली। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कथन और कारण से है इसमें। देखिए इसमें दिया है क्वेश्चन कथन में, मुगल शासकों ने खलीफा की अधीनता कभी स्वीकार नहीं की, और कारण दिया इसमें खलीफा मिस्र के शासक के बंदी थे। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा यानी ए सही है लेकिन आर गलत है, सी होगा इसमें आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह, आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों लंदन से बड़े हैं, यह वक्तव्य किसने दिया था? तो यह दिया था, इसका आंसर हो जाएगा सी, राल्फ फिंच ने। क्वेश्चन नंबर तेरह, जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था। तो सबसे बड़ा चित्रकार था जहांगीर के दरबार में पक्षियों का मंसूर। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से किसने तंबाकू का सेवन निषिद्ध कर दिया था? तंबाकू का सेवन निषिद्ध किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, जहांगीर ने। जहांगीर ने तंबाकू के सेवन का निषिद्ध कर दिया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसमें देखिए सुमेलित करने के लिए दिया गया है गुलबदन बेगम। तो गुलबदन बेगम किसने लिखा है? गुलबदन बेगम ने क्या लिखा है? हुमायूं नामा। ईश्वरदास नागर ये लिखे हैं फुतवात आलमगीरी, यानी बी का चार नंबर, यानी ए का थ्री बी का चार, यानी इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। इसके बाद है याहिया बिन अहमद, ये लिखे हैं तारीख है मुबारक शाही। अब्बास का शेरवानी, तारीख है शेरशाही, यानी डी इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह, शाहजहां के काल में दक्कन की भूमि कर व्यवस्था में महत्वपूर्ण सुधार करने वाला अमीर था, वो अमीर कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मुर्शिद कुली खां।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, बनारस एवं इलाहाबाद में तीर्थ कर की समाप्ति हेतु याचना करने के लिए मुगल बादशाह के पास जाने वाले बनारस के पंडितों के शिष्टमंडल का निम्नलिखित में से किसने नेतृत्व किया था? इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, कविंद्राचार्य ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, निम्नलिखित में से कौन पश्चिम भारत में आने वाले प्रथम अंग्रेज थे? पश्चिम भारत में आने वाले प्रथम अंग्रेज थे, इसका आंसर हो जाएगा C, Ralph Fitch. Question number उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन औरंगजेब के शासनकाल का आधिकारिक इतिहासकार था? तो औरंगजेब के शासनकाल का आधिकारिक इतिहासकार था मोहम्मद काजिम, इसका नाम है मोहम्मद काजिम। क्वेश्चन नंबर बीस, मुगल बादशाहों में मुगल बादशाहों ने न्याय प्रदान करने के लिए एक अलग दिन निर्धारित कर रखा था। इस संदर्भ में निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर होगा आपका सही सुमेलित का औरंगजेब शुक्रवार, ये सही सुमेलित नहीं है। इसके अलावा अकबर जो है बृहस्पतिवार के दिन न्याय करता था, जहांगीर मंगलवार के दिन, शाहजहां जो है बुधवार के दिन, और औरंगजेब जो है ये भी बुधवार के दिन करता था, लेकिन यहाँ पर शुक्रवार दिया है। तो यहाँ पर पूछा है कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इक्कीस नंबर का सही सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, औरंगजेब एडवर्ड टेरी, ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर बाईस, वह राजा उदारता से अपने गुप्तचरों को भुगतान करता है जिस कारण उनके द्वारा प्रदत्त सही सूचना से उसकी विजय में बड़ी मदद मिली। शिवाजी के बारे में विवरण किसने दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अबे केरे, अबे केरे ने ये विवरण दिया है। क्वेश्चन नंबर तेईस, अठारहवीं शताब्दी के अठारहवीं शताब्दी के जो है उस राजा का नामोल्लेख जिसने दो बार अश्वमेघ जिसने दो बार अश्वमेघ यज्ञ करके विशिष्टता प्राप्त की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा इसमें आमेर के सवाई जय सिंह ने, डी सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर धार्मिक भवनों के निर्माण में अहिल्याबाई ने बहुत धन खर्च किया? बहुत धन खर्च किया था किसमें? इसका आंसर हो जाएगा रामेश्वरम में, जगन्नाथपुरी में, द्वारकापुरी में और केदारनाथ में, यानी इसका आंसर होगा डी, उपयुक्त सभी सही है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पेशवाओं के अंतर्गत मराठा नौसेना की जिम्मेदारी एक असाधारण योग्यता वाले नायक के हाथ में सौंपी गई जिसका नाम था, तो इसका नाम क्या था?
कान्होजी आंग्रे, यानी बी सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन चित्रकला की कोटा कलम का आश्रयदाता था? तो वो आश्रयदाता था उमेद सिंह। क्वेश्चन नंबर 27, कथन और कारण से है। कथन दिया गया है यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में हुंडी प्रणाली का प्रचलन किया, और कारण इसमें दिया है हुंडी मुगल भारत में प्रचलन में थी। इसका आंसर हो जाएगा ए गलत है किंतु आर सही है, यानी डी सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर 28, फोर्ट सेंट जॉर्ज भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद शाह से सेठ जगत की उपाधि प्राप्त की थी? इसका आंसर हो जाएगा ए फतेह चंद। फतेह चंद होगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 30 और अंतिम क्वेश्चन है, बंगाल के उन जिलों की पहचान कीजिए जिनके राजस्व प्रशासन को 1760 में ईस्ट इंडिया कंपनी को हस्तांतरित करके मीर कासिम ने बंगाल की नवाबी प्राप्त की थी। इसका आंसर हो जाएगा ए वर्धमान, मिदनापुर और हुगली। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करिए, और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।